हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हमने 2000 क्वेश्चंस की सीरीज़ चला रखी है और उसी से संबंधित है हमारा ये वीडियो जो कि सुबह आठ बजे आप सभी के सामने आ जाता है। दोस्तों चलो तो इसमें जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनको हम देख लेते हैं जल्दी से। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पेपर बेट तथा फ्रॉक वाला घोड़ा कहानियाँ किस लेखक की है? आपको बताना है कि पेपर वेट और फ्रॉक वाला घोड़ा है ये कहानियाँ किसकी है? गिरजाराज किशोर की है, मंजुल भगत की है, मृदुला सिन्हा की है या चित्रा मुदगल जी की है? तो बताइए दोस्तों किसकी है ये कहानियाँ? तो इसका जो सही उत्तर है वो है गिरिराज किशोर। गिरिराज किशोर जी की कहानी है पेपर वेट और फ्रॉक वाला घोड़ा। ठीक है दोस्तों, सेकंड क्वेश्चन है, शतरंज के खिलाड़ी कहानी का लेखक कौन है? आपको बताना है कि शतरंज के खिलाड़ी कहानी है इसके लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद जी है, प्रेमचंद जी है, यशपाल है या फिर है भीष्म साहनी जी। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है प्रेमचंद। शतरंज के खिलाड़ी जो कहानी है वो है प्रेमचंद जी की। समकालीन कहानी दशा और दृष्टि पुस्तक का लेखक कौन है? आपको बताना है कि समकालीन कहानी दशा और दृष्टि जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? धनंजय है, उपेंद्रनाथ अश्क है, मार्कंडे है, रामस्वरूप चतुर्वेदी है। तो बताइए दोस्तों जल्दी से इसका सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है धनंजय। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की कहानी इनमें से कौन सी है? दोस्तों आप सभी को बताना है कि राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की कहानी इन चारों में से कौन सी है। ठीक है, एक अद्भुत अपूर्व वाजपेयी, राजा भोज का सपना, भिक्षुराज या फिर है सालवती। तो बताइए दोस्तों कौन सा इसमें से सही है हमारा ऑप्शन? तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन है वो ये सही है, राजा भोज का सपना। राजा भोज का सपना कहानी है ये राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद जी ने लिखी है। दुखबा मैं कासो कहूँ मोरी सजनी कहानी किसने लिखी है? आपको बताना है कि दुखबा मैं कासे कहूँ मोरी सजनी ये कहानी है ये किसने लिखी है? भगवती प्रसाद वाजपेयी ने लिखी है, विष्णु प्रभाकर जी ने लिखी है, चतुरसेन शास्त्री ने लिखी है या फिर शिव प्रसाद सिंह ने लिखी है। तो दोस्तों जल्दी से बताओ इसका सही उत्तर मुझे। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है हमारा वो है चतुरसेन शास्त्री। इन कहानी लेखिकाओं में प्रेमचंद पूर्व लेखिका कौन सी है? दोस्तों आपको बताना है कि ये जो कहानी लेखिका है इनमें प्रेमचंद पूर्व कहानी लेखिका कौन सी है, मतलब कि प्रेमचंद जी से पहले की कहानी लेखिका यहाँ पे कौन सी है। तो दोस्तों बंग महिला है, मृदुला गर्ग है, मृदुला सिन्हा है या फिर है मंजुल भगत। तो आप सभी जानते हो इसका उत्तर कि प्रेमचंद पूर्व की जो लेखिका यहाँ पे है वो है बंग महिला।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जॉर्ज पंचम की नाक कहानी का लेखक कौन है? देखिए दोस्तों कितनी अच्छी कहानी है जॉर्ज पंचम की नाक। इस कहानी के जो लेखक है वो कौन है, आपको ये बताना है, ठीक है। तो कमल जोशी है, काशीनाथ सिंह है, कमलेश्वर है या फिर रामदरस मिश्र है। बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर कौन सा है हमारा, जल्दी से बताइए दोस्तों। तो जॉर्ज पंचम की नाक कहानी के लेखक है कमलेश्वर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जिंदगी और जोक कहानी के लेखक कौन है? आपको बताना है कि जिंदगी और जोक कहानी है इसके लेखक कौन है। शेखर जोशी है, भैरव प्रसाद गुप्त है, अमरकांत है या फिर है मार्कंडे। कौन है इसके लेखक, बताइए जल्दी से। तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है अमरकांत। अमरकांत जी ने लिखी है जिंदगी और जोक कहानी। विप्थगा कहानी किस लेखक की है? आपको बताना है कि विप्थगा कहानी है ये कौन से लेखक की है। अज्ञेय की है, जैनेन्द्र कुमार की है, इलाचंद्र जोशी की है या फिर है उपेंद्र नाथ अश्क जी की। तो जल्दी से बताओ इसका सही उत्तर कौन सा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि विप्थगा कहानी है ये अज्ञेय जी ने लिखी है। बीच बहस में तथा पोस्ट कार्ड कहानियाँ के लेखक कौन है? देखिए दोस्तों आपको बताना है कि बीच बहस में तथा पोस्ट कार्ड कहानियों के लेखक कौन है, ठीक है। निर्मल वर्मा है, मोहन राकेश है, जैनेन्द्र कुमार है या फिर है मुक्तिबोध जी। तो जल्दी से बताओ इसका उत्तर कौन सा सही है। तो यहाँ पे जो हमारा उत्तर सही है वो है निर्मल वर्मा। बीच बहस में और पोस्ट कार्ड जो कहानी है वो निर्मल वर्मा जी ने लिखी है। हार की जीत कहानी किसकी है? बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध कहानी है ये हार की जीत, और आपको बताना है कि ये किसने लिखी है, ठीक है। मैं ऑप्शन आपके सामने पढ़ देती हूँ। प्रेमचंद जी ने, विष्णु प्रभाकर जी ने, जयशंकर प्रसाद ने या फिर सुदर्शन ने। तो आप बताइए दोस्तों हार की जीत कहानी किसने लिखी है। तो मैं आपको बता दूं कि हार की जीत कहानी है इसके लेखक है सुदर्शन जी और ये बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध कहानी है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आचार्य भामह ने कथा का सूक्ष्म विवेचन करके कहानी के लिए क्या नाम दिया? आपको बताना है कि जो आचार्य भामह है उन्होंने कथा का सूक्ष्म विवेचन करके कहानी के लिए क्या नाम दिया, ठीक है। बोध कथा नाम दिया, कथानिका नाम दिया या फिर रम्य रचना नाम दिया या फिर दिया आख्यायिका। दोस्तों बताइए कौन सा नाम दिया आचार्य भामह जी ने कथा के सूक्ष्म विवेचन करके कहानी का, ठीक है। तो आप बताइए सही उत्तर कौन सा है यहाँ पे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है आख्यायिका, ये नाम दिया आचार्य भामह जी ने। सहज कहानी अभियान किसने छेड़ा? आपको बताना है कि सहज कहानी अभियान था ये किसने छेड़ा? भवानी प्रसाद मिश्र ने, अमृत राय ने, कमलेश्वर ने, जयशंकर प्रसाद ने। तो आप जल्दी से बताइए कि किसने छेड़ा। तो दोस्तों सहज कहानी अभियान है ये अमृत राय ने छेड़ा, आपको याद रखना है।
ठीक है दोस्तों, इनमें से कौन सा कहानीकार समांतर कहानी का प्रमुख प्रवक्ता नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कहानीकार है जो कि समांतर कहानी का प्रमुख प्रवक्ता यहाँ पे नहीं है। ठीक है, आपको ये बताना है। तो कमलेश्वर जी है, कामतानाथ है, मधुकर सिंह है या फिर है भीष्म साहनी। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि समांतर कहानी से कमलेश्वर जी, कामतानाथ जी और मधुकर जी जुड़े हुए हैं, जबकि भीष्म साहनी का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो भीष्म साहनी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कथा के विभिन्न नामों में किसकी गणना नहीं की जाती? आपको बताना है कि जो कहानी होती है, जो कथा होती है, उसके विभिन्न नामों में किसकी गणना नहीं होती है? कथ्य की, कथानिका की, वृत्तांत की या फिर आख्यायिका की? बताइए दोस्तों किसकी गणना नहीं होती है यहाँ पे कथा के विभिन्न नामों में? तो यहाँ पे कथ्य की गणना नहीं होती है दोस्तों, वृत्तांत की होती है, कथानिका की होती है, आख्यायिका की होती है। ठीक है, प्रेमचंद की परंपरा को आगे बढ़ाने वाले कहानीकारों में इनमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है? आपको बताना है कि जो प्रेमचंद की कहानी की परंपरा थी उसको जिन कहानीकारों ने आगे बढ़ाया उनमें से यहाँ पे जो चार ऑप्शन है इनमें से कौन सा नहीं है। ठीक है, किसने आगे नहीं बढ़ाया? तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट ऑप्शन है भीष्म साहनी, सेकंड है अमरकांत, थर्ड है शैलेश मटियानी और फोर्थ है अज्ञेय। अब आप मुझे बताइए इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका जो सही उत्तर है वो है अज्ञेय। नई कहानी के बाद के समग्र आंदोलनों को कौन सा एक नाम दिया जा सकता है? आपको बताना है कि नई कहानी के बाद के समग्र आंदोलनों को कौन सा एक नाम दिया जा सकता है। ठीक है, नूतन कहानी, समकालीन कहानी, यथार्थवादी कहानी या फिर बीसवीं शताब्दी की कहानी। तो इसमें जो सही उत्तर है वो कौन सा है? तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है समकालीन कहानी। ठीक है दोस्तों, नमक का दरोगा कहानी का लेखक कौन है? इसको आप सभी जानते हो क्योंकि हमने बचपन में अपने स्कूल में पढ़ी थी और हमें अच्छे से पता है कि ये कहानी किसकी है। तो दोस्तों ये कहानी है प्रेमचंद जी की, यहाँ पे ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से चतुरसेन शास्त्री की कहानी कौन सी है? शरणदाता है, ताई है, सालवती है या फिर अम्बपालिका है? तो दोस्तों यहाँ पे चतुरसेन शास्त्री जी की कहानी कौन सी है, जल्दी से मुझे बता दीजिए इसका उत्तर क्या है। तो यहाँ पे है अम्बपालिका, अम्बपालिका कहानी है ये चतुरसेन शास्त्री जी की है। ठीक है दोस्तों, और लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस पार्ट का, इसको देख लेते हैं। हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा है? आपको बताना है कि जो हमारा हिंदी का पहला उपन्यास है वो कौन सा है। और ये क्वेश्चन बहुत एग्जामों में आ रखा है, बार बार रिपीट होता है। मैंने खुद जब D S S B P G T का दिया था तो उसमें ये आया था और मैंने इसको बिल्कुल सही किया क्योंकि मैं पढ़ के गई थी।
तो आप बताइए कौन सा है? परीक्षा गुरु है, नूतन ब्रह्मचारी है, रहस्य कथा है या फिर है त्रिवेणी? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है परीक्षा गुरु। और आप सभी मुझे कमेंट करके बताओगे कि ये परीक्षा गुरु है, इसको लिखा किसने है, ठीक है। हिंदी का जो प्रथम उपन्यास है परीक्षा गुरु, इसको, इसके लेखक कौन है, ठीक है, आप मुझे कमेंट करके बताओगे। और इसके साथ में मुझे ये भी कमेंट करोगे कि ये कब प्रकाशित हुआ, ठीक है। हिंदी का पहला उपन्यास है परीक्षा गुरु, इसको किसने लिखा और ये कब प्रकाशित हुआ, ठीक है। तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, इसीलिए आप इसका मुझे कमेंट करना और जिस जिसका कमेंट आएगा मैं समझ जाऊंगी कि इसने अच्छे से पढ़ाई की है, मतलब कि इसने अच्छे से ध्यान से वीडियो को सुना है और इस टॉपिक की इसको समझ है, ठीक है दोस्तों। चलो तो हम मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।